स्वीरे लगातार हम यहाँ पर दिखा रहे हैं, लेकिन साथी साथ हमारे साथ ललित मिश्रा जी भी इस वक्त जुड़ चुके हैं, हिस्टॉरियन हैं, हमारे साथ दो इस वक्त हिस्टॉरियन हो गए हैं, एक तो ललित मिश्रा जी अभी अभी स्टूडियो में जॉइन किये ह और प्रॉफिसर कपिल कुमार इससे पहले, आलांकि आप सुन नहीं पाएं, लेकिन जिस तरह की बात यहां पर प्रदीप मिश्रा कहे रहे हैं, ललित मिश्रा जी, आप क्या इसको देख रहे हैं, आपको नहीं लगता है कि थोड़ा सा भावनाओं का भी खयाल रखना और या जनता को अपनी जनता से अपनी अपील करनी चाहिए, किन्तु हो यह रहा है कि सभी में कॉंपटिशन की भावना काफी तरजी से बढ़ गई इन दिनों, सोचल मीडिया के आने के बस्चाथ, इस वज़ा से साइध मर्यादा का ध्यान नहीं रखा जा रहा है, अब ज किन्तु भगवान कृष्ण के मंतर नहीं है, तो राधा जी सनातन का एक तत्वा, एक कंसेप्ट है, जो अनाधी काल फे चलता चला रहा है, और जब भगवान विश्ण के रूप में अवतारन होती है, तो उनके साथ में भी राधा जी उनकी भक्ति और गोपिका के रूप म बंद हो गया है, तो अलग संपर्दाय जो मुगलकाल में अस्तित्त में आये, उनके द्वारा रुक्मनी जी का इस्थान राधा जी को प्रदान किया जा रहा है, जो की अत्यानत सोचनी भी शाय है, और इस पर हमारे सभी गूरु वरों को, कथा वाजकों को आपस में गंब अतार देखिये, कोई ना कोई ऐसा प्रस्ताफ कहिए, कोई ना कोई ऐसी बात कहिये, वो लगातार लाए जा रहे हैं, अब एकमत होना यहां पर होगा, कि क्या एक ऐसी सजा हो, जो सब, जिस पर सहमत हो, और फिर उस सजा का ऐलान कर दिया जाए, तो क्या वो ऐसा भी कुछ यहां से होने वाला है दिपेश माने की यहीं पर इसी इसी मंच से वो एलान कर दिया जाएगा यह क्या रहने वाला है अब यह आगे हाँ आप कुछ कहना चाह रहे हैं लालिक जी नहीं कहना चाहरा हूं कि इस तरह की पंचायतों के द्वारा जैसे हम देखतें खाब पंचायतें होती है उस तरह के प्रारूप में हम धर्म की स्थापना और धर्म Natural की चर्चा नहीं कर सकते हैं इस तरह के पंचायतों को तुरंत बंद कर दिया जाना चाहिए यदि विवाद का निरने करना भी है तो आशी विश्वत पर एक सगें लोग अपने जो भावना है उसको कैसे का उपस्तित करें आप जिस प्रकास से वहां एक वेक्ति ने विरोध क किया तो लोग एकटे होंगे एकत्र होंगे अब सरकार तो आपको पता है कि इसकी उपर अगर कोड में चले जाएंगे तो कोई निर्ने आने वाला नहीं कोई विवस्ता बनने वाली नहीं क्योंकि हमारा इतिहास ही जिस पकासे प्रताडित किया गया है आकरांताओं के शुति के माध्यम से ही ये गरंद उपस्तित रहे इसी के कारण से ही यह सारा विवाद है आप सोचें बारतिय संस्क्राइब की समद्ध में कहा गया था कि आज आप जैसे पड़े लिखे लोग की आवश्यक्ता है कि जो कॉलिजिस में आज अकेडमिक पॉंट अविव से इन सब पे कारे कर रहे हैं उन सब चीज में आज ही भारत का इतिहास जो है वो केवल माइथलोजी के रूप में उपस्तित करने की बात की आप सोचें इस इतिहास को जिससे लोग याद रख सकें दो भारत का एक स्वाभाग्य था कि कावे की रूप में इंगित कर दिया गया नहीं तो आज अकरांता हो ने जिस परकार की में बस्ता बनाई आप मुझे एक इतिहास में पढ़ने को आप सबको पत मिला होगा कि भारत की समस्त ग्र लेकिन भारती संस्क्रीब कही गई है न कि हर महात्मा के साब से हर जिस ने जिस परकार से देखा ध्यान के माद्यम से उसको वहाँ उपस्तित किया तो राए